वर्तमान ये आप देख सकते हैं, प्रधानमंत्री इस वक्त अपने होटल पर वहाँ पर पहुँच चुके हैं। अभी कुछ देर पहले हमने आपको दिखाया था कि किस तरह से भारतीय समुदाय के लोगों ने वहाँ पर प्रधानमंत्री का स्वागत किया था और यहाँ पर भी भारतीय समुदाय के लोग मौजूद हैं। और आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री वहाँ पर बच्चों से भी मुलाकात कर रहे हैं। कुछ बच्चे तिरंगा झंडा बनाकर लाए हैं और प्रधानमंत्री से उनके ऑटोग्राफ वहाँ पर मांग रहे हैं। प्रधानमंत्री भी काफ़ी खुशी से इन बच्चों को अपने ऑटोग्राफ वहाँ पर दे रहे हैं। तो भारतीय समुदाय के लोगों के लिए काफ़ी ये एक खुशी का मौका है और जब कभी भी और जब कभी भी प्रधानमंत्री विदेश दौरे पर होते हैं तो हमने देखा है कि जो विदेशों में भारतीय समुदाय के लोग रहते हैं उनमें काफ़ी उत्साह। प्रधानमंत्री कुछ बातचीत कर रहे हैं यहाँ पर बच्चों से। तो बिल्कुल काफ़ी उत्साह भारतीय समुदाय के लोगों में देखा जाता है जब कभी भी प्रधानमंत्री विदेशों में होते हैं। और आज अभी कुछ देर पहले प्रधानमंत्री Munich पहुँचे हैं। Munich में वो अपने होटल पर इस वक्त पहुँचे हैं। तो हमने आपको दिखाया कि किस तरह से भारी संख्या में जो भारतीय समुदाय के लोग हैं वो वहाँ पर प्रधानमंत्री का स्वागत कर रहे हैं। छोटे बच्चे, बुजुर्ग, युवा, महिलाएँ सब वहाँ पर पहुँचे हुए हैं और प्रधानमंत्री भी इन लोगों के साथ वहाँ पर बातचीत कर रहे हैं। और एक बार फिर हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री की ये जो तीन दिनों की विदेश यात्रा है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री Germany में रहेंगे और वापसी में वो यूएई में रुकेंगे। यूएई में भी काफ़ी महत्वपूर्ण उनके कार्यक्रम हैं और Germany की अगर बात करें तो यहाँ पर भारतीय समुदाय के लोगों के साथ वो संवाद करेंगे। साथ ही साथ जी सेवन समिट जो सबसे महत्वपूर्ण है उसमें प्रधानमंत्री हिस्सा लेंगे और जी सेवन समिट में इस बार कई सारे देशों के नेता वहाँ पर मौजूद होंगे, तो प्रधानमंत्री उनसे भी द्विपक्षीय संवाद वहाँ पर कायम करेंगे। और जी सेवन के बारे में हम अपने दर्शकों को बताएँ कि जी सेवन जो समूह है ये Britain, Canada, France, Germany, Italy, Japan और अमेरिका इस समूह के सदस्य हैं। और इस बार की अगर हम बात करें तो इस बार भारत भी इस समिट में हिस्सा ले रहा है। साथ ही साथ इस समिट में।